फ्रेंड्स, आज हमारे अनोखा किचन में बन रहा है गोभी आलू की सब्ज़ी। बहुत ही स्वादिष्ट बनता है। अभी सीज़न आ गई है गोभी का तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं। अगर आपको हमारी रेसिपी पसंद आती है तो मेरे चैनल को लाइक, सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हर रेसिपी आप सबको मिलती रहे। हमें Facebook, INSTAGRAM पे फॉलो कीजिए। देखिए, हमने 500 ग्राम का फूल गोभी ले लिए, उसे अच्छी तरह से काट लेंगे। ये छोटा छोटा टुकड़ा फूल को नहीं काटेंगे तो अच्छी तरह से थोड़ा बड़ा बड़ा ही टुकड़ा करेंगे फूल गोभी का। देखिए, इसी तरह से काट लेंगे, पानी में डाल के रख देते हैं ताकि कीड़ा उड़ा होगा निकल जाएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बेल आइकन दबा दीजिए। देखिए, हम इसी में दो तीन आलू लिए हैं, डालेंगे। आलू को भी अच्छे से छील कर काट लेंगे। ये गोभी को भी इस तरह से डंठल में काट के डाल देते हैं, सब्जी में अच्छा लगता है। देखिए, तीन आलू लिए हैं मीडियम साइज का। आप अपने फैमिली के हिसाब से क्वांटिटी बनाइए। देखिए, इसे लंबे लंबे स्लाइस में काट लेते हैं आलू को भी। चलिए, हमारा आलू भी कट के हो गया है। अब गैस को ऑन करते हैं। कढ़ाई रखें गैस पर। देखिए, एक छोटा साइज प्याज लिए हैं, आठ दस कली लहसुन लिए हैं, एक टुकड़ा अदरक का लिए हैं। इसका पेस्ट बनाएँगे। अगर आप पेस्ट नहीं बना सकते हैं तो प्याज की क्वांटिटी आपको बढ़ानी होगी। देखिए, एक ही छोटा प्याज में अच्छी अच्छा सा ग्रेवी बन जाती है। इसका पेस्ट बनाएँगे हम। इसे भी काट लेते हैं प्याज को, अदरक को काट लेते हैं छोटा टुकड़ा में। इसे ले लेते हैं पेस्ट बनाने के लिए। कढ़ाई रखे हैं गैस पे, गैस ऑन करते हैं और थोड़ा सा तेल डाल रहे हैं सरसों का। इसी में गोभी को हम भूनेंगे मीडियम गैस आंच पे। देखिए, अच्छी तरह से मीडियम आंच पे गोभी को हम भून लेंगे। गोभी को भून के बनाने से जल्दी गोभी गलता नहीं है, नहीं तो एकदम गोभी बिना भूने बनाएँगे तो गोभी जल्दी से गल जाती है और टूटने लगती है। देखिए, इसे चला चला कर अच्छी तरह से भून लेंगे। देखिए, हमारी गोभी भून गई है, इसे निकाल लेते हैं। देखिए, हम थोड़ा ही तेल डाले थे। अब इसी में आलू भी भून लेंगे। थोड़ा सा तेल डाल दिए और हम अब इसी में आलू भी डालकर भून लेंगे।
एक साथ आलू, एक साथ तेल नहीं डाले कढ़ाई में, नहीं तो तेल क्या एकदम लाल हो जाता है जल के। तो थोड़ा थोड़ा तेल में भूनो तो तेल भी फ्रेश रहता है और सब्ज़ी स्वादिष्ट बनती है। देखिए अब इसी में थोड़ा सा तेल डाल कर डाल दिए, थोड़ा सा जीरा डाल रहे हैं, थोड़ा सा हींग डाल रहे हैं। और जो प्याज लहसुन का पेस्ट बना के रखी थी अदरक का, उसे भी डाल दे रहे हैं। देखिए मसाला ली हूँ, एक छोटा चम्मच कश्मीरी मिर्च है, थोड़ा हल्दी है, दो चम्मच धनिया पाउडर है, एक छोटा चम्मच सब्जी मसाला है, इसे भी डाल दे रहे हैं। डाल कर अच्छी तरह से भूनेंगे, थोड़ा सा पानी डाल दे रहे हैं ताकि मसाला हमारा जले ना। देखिए थोड़ा और पानी डाल के इसे अच्छी तरह से भूनेंगे मसाले को। थोड़ा सा इसे ढक दे रहे हैं। देखिए मसाला अच्छी से भून गया है। अब इसी में टमाटर डालेंगे। हम दो बड़ा साइज़ टमाटर डाल रहे हैं। आलू गोभी में इसी तरह टमाटर काट के डालने से सब्ज़ी अच्छा लगता है। थोड़ा सा नमक डालें ताकि टमाटर गल जाए। आप चाहें तो टमाटर का प्यूरे बना के डाल सकती हैं, लेकिन हम कहेंगे काट कर ही डालिए सब्ज़ी में। देखिए इसे अच्छी तरह से चला देंगे। अब इसी में आलू गोभी डाल दे रहे हैं। इसे भी अच्छी तरह से चला के एक मिनट के लिए इस तरह से भूनेंगे। देखिए अब इसमें नमक डाल रहे हैं स्वाद अनुसार। ध्यान से नमक डालिए क्योंकि टमाटर भूनते हुए भी हम नमक डाले थे। इसे ढक दे रहे हैं एक मिनट के लिए। देखिए अब इसे अच्छी तरह से चला दे रहे हैं। अच्छी तरह से हमारा गोभी मसाला सब भून गया। तो इसमें थोड़ा सा पानी डाल दे रहे हैं। देखिए इसमें थोड़ा सा पानी डाले हैं और तीन चार हरी मिर्च काट कर डाल दिए हैं। आप अपने तीखे के हिसाब से डाल सकती हैं। इसे ढक कर मीडियम गैस पे पकने देते हैं। बस जितना कि गोभी और आलू गल जाए हमारा पाँच सात मिनट के लिए। अब इसमें आधा चम्मच गरम मसाला डाल रहे हैं। थोड़ा सा कस्तूरी मेथी डालें एक चुटकी हाथों से रगड़ कर। थोड़ा सा बारीक कटा हुआ धनिया डाल दे रहे हैं। हमारा सब्जी बिल्कुल रेडी है। आलू गोभी भी बिल्कुल अच्छी तरह से गल गई है। ये भी सीजन का गोभी आ रहा है, गलने में टाइम नहीं लगता है। गैस को बंद किए हैं। और थोड़ा ठंडा हो जाता है, सब्जी सर्व करते हैं। चलिए इसे सर्व कर लेते हैं। देखिए बहुत ही टेस्टी सब्जी बना है, बहुत फटाफट बन के तैयार हो जाता है। बहुत ही इजी है। आप सब भी बनाइए, खाइए और कमेंट कीजिए कि हमारी रेसिपी आप सबको कैसी लगती है।